हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से लेटरे मैंड के इस यूटूब चैनल पे और चलिए आज जो है मैं बहुत ही इंपोर्टन्ट एक वीडियो लेके आये हूं आप लोगों के लिए और आज के सेसन में हम जानेंगे वो इंपोर्टन्ट बुक्स जो के र रिलीज हुए हैं जो कि आपके एक्जाम में पूछे जा सकते हैं या फिर कोई भी टीचिंग जॉब एक्जाम में करेंट फेस की तरह जो है पूछे जा सकते हैं तो किसी भी फॉर्म में हो जो इंपोर्टन्ट बुक्स रिलीज हुए हैं उनके बारे में जो हम जानेंगे नाम जानिंग ये ओथर का, ठीक है, तो चली स्टार्ट करते हैं, बट बिफोर वी स्टार्ट, दोस्तों, एक चोटी सी बात कह दू मैं आप लोगों को, अगर आप लोग प्रिपेर करना चाते हो, बेड एंटरेंस के लिए, या फिर की से भी इनवर्स्टे एंटरेंस एक्ज हो रहे हैं, तो you can join our channel, लिटरी माइड, आप अपनी दोस्तों को भी बदा सकते हैं, इस बारे में, सीटेट के लिए प्रिपेर करना चाते हो, it would be really good कि आप जो है, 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 आपको, वीडियो प्रोवाइड करोंगा, सीटे मिलेगी आपको, तो please, do not forget to join our channel, तो join करिए, और telegram channel भी join कर सकते हो, और कोई query रह जाती है, तो इस WhatsApp नमबर पर आप call करके, जो है, अपनी query को, शान्द कर सकते हो, राइट, चलिए, तो July 2022, यानि कि, just अभी August चल रहा है आपका, तो August में जो भी आएगा, मैं आपको, बीच करिए है, वो है, the McMohan line, ठीक है, a century of discord, तो difference से थोड़ा सा related है, बड़ ऐसा नहीं है, कि किसी भी entrance exam में पूछा नहीं जाएगा, पूछा जा सकता अचानक, ठीक है, तो the McMohan line, a century of discord by JJ Singh, यानि कि JJ Singh द्वारे लिखा गया है, और McMohan line आपको पता है, इंडिया और चाइना के बीच वाली line को McMohan line कहते हैं, क्योंकि McMohan के द्वारा ये जो है, ड्रो की गई थी, राइट, चलिए, तो next है आपका second book, जो कि है connecting through culture, connecting through culture एक second book है, जो कि जुलाई के मंथ में launch की गई है, और ऐसा नहीं कि S.J. संकर नहीं इसको लिखा है, S.J. संकर आपको पता होगा कि व में भी हैं अभी हाल फिलाल में, क्योंकि Ukraine और Russia war के बीच में जो है, इन्होंने, जो speeches दिये हैं, वो काफे popular हुए है, इसी बीच, तो काफी famous नाम है, S.J. संकर विदेश मंतरी में, काफी बेबाग तरीके से अपनी बात रखते हैं, तो इसको याद रख लीजेगा, अगर पूछा जाए, अपने foreign minister कोन है, तो S.J. संकर हैं, ऐसा नहीं है कि यह जो connecting through culture जो यह book है, यह इन्हें के द्वारा लिखी गई, ऐसा नहीं है, इन्होंने जन्स launch किया है, इसको एक event में, book जो है, एक collective efforts के द्वारा, जो कुछ organization से उनके द्वारा लिखी गई है, तो फिलाल बस ऐसा याद कर लिजे कि connecting through culture जो है, S.J. संकर जो हैं, अपने foreign minister, उनके द्वारा launch किया गया है, अगर पूछा जाएगा, तो launching पूछा जाएगा, not by the, not the name of the author, right, so now, June के मन्त में आ जाते हैं, जुलाई में, यह दो नाम आप याद कर लिजे फिलाल, next है आपका विनित कर करनिक जी का The Winning Formula for Success, यह एक first book है, आपके June मन्त की, जो मैंने आपर लिस्ट कर रही है, विनित करनिक जी की, तो आप इसको याद कर लिजेगा, success कैसे जो है, पाया जाए, इस sense में यहाँ पे बहुत सारी चीज़े बताए गई है, ठीक है, चलिए, May 2022, एक हे book यहाँ पे जो कि मैंने वो डाला है, जरिक में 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 आ जाते हैं, में में जो है आपका, Listen to Your Heart, The London Adventure by Ruskin Bond, यानि कि Ruskin Bond के द्वारा जो है, यह चोटा सा यहाँ पे लिखा गया है, आप देख सकते हो, Listen to Your Heart, The London Adventure, यह पूछा जा सकता है, और literature section से हो सकता है, यह पूछ लिया जाए, ठीक है, तो current affairs में भी हो सकता है, यह include, क्योंकि हाल फिलाल में books launch हुए यह, तो book के category में इसको डाल के आप जो है इसको याद कर लेगा, Listen to Your Heart, The London Adventure by Ruskin Bond, राइट, नेक्स्ट है आपका Place Called Home by Preeti Shanoi, यह एक next book है, जो कि Preeti Shanoi जी के द्वारा लिखा गया है, A Place Called Home, A Place Called Home, इसको भी आ नहीं है, साय दिये, एक बार कंफर्म कर लीजेगा, but as far I know, I have heard about it, that it was a best sell, right, now, third book, जो कि आपके June में launch की गई है, June, right, so sorry, May में, May में, तो The Struggle for Police Reforms in India, और काफी बढ़िया book है यह, आपको समझने में असानी होगी, कि पुलिस जो है, माना जाता है कि, जो रूलर है, उसकी बात सुन रही है, पीपल की तो पुलिस है ही नहीं, तो किस टाइप से जो है, पुलिस रिफॉर्म्स लाए जा सकते हैं, इंडिया में, या क्या किया जाना चाहिए, रिफॉर्म्स लाने के लिए, तो यह book जो है, प्रकास्टिंग द्वारा लिखी गई है, The Struggle for Police Reforms in India, Roller's पुलिस टो, पीपल्स पुलिस, राइट, अभी तो रोलर की पुलिस है, जैसा सरकार चाहती है कि नहीं, लाठी डंडे बरसाने हैं, प्रोटेस्ट करने वालों पे माल लीजे, तो वहां पे बरसा दे जाते हैं, तो पीपल्स पुलिस कैसे बनाया जाना चाहिए, कैसे बन स सकता है, है न, आप देखोगे कि हर बार एसन यह कि यह चीज गलत है, लाठीया नहीं बरसानी चाहिए, हो सकता है, कुछ उदंड लोग हों, तो बरसाई भी जानी चाहिए, बट किस तरीके से पुलिस रिफार्म्स लाए जानी चाहिए, आपको पता है कि करफशन भी बहु साथ में आपको इसलिए बता रहा हूँ, ताकि चीजे रिलेट करके आप याद कर पाओ, प्रकास्टिंग क्या थे, फॉर्मर आईपियस आपियस यह नहीं कि इंडियन पुलिस सर्विस में होंगे, तो ओविसली पुलिस से रिलेट कुछ बात करेंगे, तो इस टाइप से आप याद कर सकते हो चीजों को, that's why I am relating things with other information that I have, Queen of Fire, देविका रंगाचारी जो है, वो लिखती है, Queen of Fire, तो एक नाम याद कर लिजेगा, April में जो है लाँच हुई थी वाली बुक, और राइटर का नामा के पास ही है, यह, अश्वनी श्रिवास्तव जी के द्वारा जो ह बिर्सा मुंडा जननायक, यह जो जन जाती है, नायक बाइग प्रोफेसर आलोग चक्रवाल, यह आलोग चक्रवाल जी के द्वारा जो है लिखा गया था, जो कि प्रोफेसर है, जननायक बिर्सा मुंडा, बिर्सा मुंडा के बारे में obviously बताना चाहते है, इस बुक में यह ठीक है जो की काफी बड़ा रोल था इनका freedom struggle में देखोगे आप scheduled cast वोगरा कि उसमें जो है इन्होंने काफी बढ़ियां तरीके से जो है इंडियन freedom struggle में पाट लिया था अब प्रकास कुमार सिंग अब प्रकास उपर वाला लग था वो एक IPS ऑफिसर थे यह देखिए प्रकास थोड़ा सा confusion हो सकता है इसलिए मैं आपको बता दिया प्रकास कुमार सिंग जो की शील्ड को विशिल्ड ये वाली जो बुक लॉंच की गई है इन्होंने यहां पे विकास कुमार जा ये हिंदी में आपको मिलेगा इन्हेम विकास कुमार जा जी दुवारा लिखा गया है ये और आम याद कर लिजेगा हो सकता है ये पूछ लिया जाए लेटरेचर सेक्शन से बन सकता है ये सवाल ठीक है मतलब लेटरेचर सेक्शन में बुक से ही रिलेट उड़ान एक मदूर बच्चे की मिसले स्तिवारी नेक्स्ट नाम है आपका यहाँ पर मॉंसून अपोम बार सारी अपोम अपोम उफ लॉव एट लॉगई बाई अभैकुमार अभैकुमार द्वारा जो है लिखा गया है मॉंसून अपोम उफ लॉव एट लॉगई next है आपका crossing the crossing नाम से जो ये book है ये manjeet man jidwarah लिखा गया है तो इसको भी आद कर लीजेगा feb में आ जाते हैं India that is भारत ये important है ये वाले book हो सकता है ये पूछ लिया जाए तो ये J.S.I. Deepak jidwarah लिखा गया है जो की supreme court में साइड practice कर रहे है law की as far as I know and before that he was an engineer also और कई debates में stalwarts के साथ ये जो है moderator का role भी अदा कर चुके हैं इससे पहले और काफी अच्छी खासी समझ है इनको history वगयार की तो आप ये वाले book जो है देख सकते हो India that is भारत coloniality, civilization, constitution by J.S.I. Deepak ठीक है चली एक स्टी जो मैं इनके बारे में बहुर बता दूँ मैंने एक बारे इनका कुछ देखा था तो ये सिंस बिलॉंग करते हैं south part से तो when someone asked him तो इन्होंने ऐसा नहीं का कि I am south indian respective of that instead of that what he said he said that I am an indian from south तो ये बाली बात मिरको काफी अच्छे लगी थी it's not the way that we divide India into north east or that I am a south indian or I am from north you can see that I am from northeast but saying that I am a south indian, north indian that clearly you know creates a gap so it was a nice way to reply that I am an indian from south or I am an indian from north right next जो है बुक देख लेते हैं fearless governance ये भी पूछा जा सकता है काफी important है तो fearless governance जो याली बुक है ये किरन बेदी दुआरा जो है लिखा गया है खुद जो की पुडुचेरी की जो है फॉर्म लेटिन एंड गवरनर थी वाह की ये भी याद कर सकते हो आप और पुडुचेरी क्या है एक क्या है union territory है राइट union territory है जैसे डेली है इसी टाइप से चलिए golden boy नियरे चोपड़ा जो है नवदीप पुशिंग गिल दुआरा लिखा गया था ये याद कर लीजेगा next है how to prevent the pandemic ये लिखा गया था Bill Gates ये दुआरा आपको पता है Bill Gates वैसे खास कर बोलते रहते हैं pandemic वगयर की बारे में तो ये याद करना भी इसी है last among equals power caste politics in Bihar's villages by Mr. Sharon तो Mr. Sharon जो है इन्होंने लिखी है last among equals ये book लिखी है power caste politics बिहार के power caste वर politics की बारे में तो आगे बढ़ते हैं अब और यहाँ पर अब जो है जैन 2022 के बारे में जैन 2022 में जो books लॉंच हुए है वो एक बार देख लेते हैं हमने फैब वाला पार्ट भी निप्टा लिया है indomitable indomitable जो है अरुन धती रोय नहीं अरुन धती भटाचारिया है यहाँ ठीक है अरुन धती भटाचारिया लग-अलग लोग है इन्होंने लिखा है indomitable एक विमन जो working women होती है life, work, leadership इनके बारे में जो अच्छे से इन्होंने अपने इस किताब में लिखा है कि भाई क्या struggles रहती है क्या-क्या problem वोगेरा आप सारा कुछ यहाँ पर ठीक है चलो नेक्स्ट है आपका A Little Book of India Celebrating 75 Years of Independence बाई रस्किन बॉन्ड तो रस्किन बॉन्ड के द्वारा एक और बुक यहाँ पर आप देख सकते हो यह वाले बुक भी लिखी गई है उपर भेग बुक थी और यहाँ पर एक फिर से एक बुक आपको जोहाँ देखने को मिल रही है उपर एक साइद लिटल बॉई नाम से था इप आपको यहाँ आपको यहाँ याद करके जानी है क्योंकि यह आपके लिए इंपोर्टन रहेगा राइट सबस्टी को बुक दिए अगेँ रिटन रही राइट आपको यहाँ रिटन रही होटा है में फिर्फ्रिक्वेंटल याद कर पैंगी ज़िजों को भूलेंगे नहीं नेक्स था Tन ट्रिलियं द्रीम था former finance secretary सुभास चंदर गर्ग सुभास चंदर गर्ग जी द्वारा जो लिखा गया है जो कि former finance secretary थे और आप देख सकते हो 10 trillion dream जो है एक book लिखे गई है इनके द्वारा राइट penguin publisher है इसके both done told story of an inconvenient nationalist by चंदर चूर घोष तो बोस के बरे में आपको देखने को बहुत कम बिला होगा सुनने को कि क्या इनका रोल रहा था इतना freedom struggle moment में तो इनके बारे में कुछ जो अंसुनी कहानिया है जो कभी सामने नहीं आई है तो चंदर चूर गोष जो है इसको सामने रखते हैं चलिए तो ये कुछ जो है books थी जो मैंने shortlist करी हैं आप लोगों के लिए हो सकता है कि इन में से exam में आपके एक दो book या हो सकता है एक दो questions जो है फस जाए और मैं कोशिस करूँगा कि 2021 वाले list भी जो है आप लोगों को जल्दी से provide करूँँ और आप अगर इस वीडियो को बहुत दिनों बात देख रहा है तो obviously वीडियो डल चुकी होगी यह 2022 वाली थी और August का मन्त अभी इसमें cover नहीं हुआ है September में हो सकता है exam सो आप लोगों के मैं 2022 की बात कर रहा हूँ जो कि target यह जिन का 2022 है बात में गर इस वीडियो को देख रहे हो तो obviously चीजें चेंज हो चुकी होगी बहुत सारी but still this video will be helpful for you तो यहाँ पर कुछ बुक्स थी जो कि मैंने आप लोगों के लिए प्रोवाइड करी है और इस बुक पे जैसी इस पोडो पर क्लिक करोगे तो you can access that यहरा website का नाम यहाँ पर literarymind.in जाके जो है और भी चीज़ा explore कर सकते हो previous months के जो है current affairs वगरा भी जो है मैंने डाले है तो वहाँ पर भी उनको explore कीजिए जाके बाकि do not forget to join our telegram channel literarymind कोई भी query हो whatsapp कर सकते हैं मैंने औरड़ी बताया है आपको कि best platform है आपके लिए जहाँ पर आप भी एड entrance की तैयारी कर सकते हो तो join कीजिए यहाँ पर मैं सिर्फ आपको इस sense में नहीं पढ़ाता है कि आप पढ़ रहे हो you have paid and you have just you have just you know start getting education from me नहीं ऐसा नहीं है इसके अलाबा भी बहुत सारी चीज़े जो आप मेरे से सीखते हो discussions होती है white topics पे जो की आपको indirectly help करेंगे आपके entrance exam में तो give me a chance ताकि मैं आप लोगों को जो है एक बार support कर सकूँ और help कर सकूँ तो आईए join कीजिए batches already चल रहे हैं and I really will be helpful for all of you you know मैं ऐसा हासा करता हूं और मिलते हैं आपसे next video में अबे के लिए पस इतना ही but do not forget to join our channel subscribe करना ना भूले like कर दीजिए का video को if you have find it very helpful for you and share कर येगा as I said keep smiling दोस्तों have a great day ahead thank you